हलो फ्रेंग्स, हिंदी ओडियो बुक में आपका स्वागत है As a man think it, दुनिया वर में self-help के एक शेतर में बहुती मशूर पुस्तक है अगर हम कहीं कि यह पुस्तक स्वें को समर्थ बनाना या फिर स्वें को सिद्ध करने के बारे में लिखी गई है तो अतिशोक्ति नहीं होगी यह चोटी सी पुस्तक हमें यह बताने के साथ-साथ कि हम महान बन सकते हैं हमें महान बनने में एक टूल की तरह काम करती है सत्य हमें उन सीमों से मुक्त कर सकता है वह हमारे जीवन को बदल सकता है जिन से हम गीरे हुए है सत्यात्ता बहुत ही शक्तिशाली होता है जब इसे साधारन भासा में आसान तरीके से पेश किया जाता है जैम चेलन हमें इस पुस्तक के बाध्यम से स्पष्टर रूप से दिखाते हैं कि कैसे हम उस चावी रूपी ज्यान का प्रियोग करके जिस सभलता की हम कल्पना करते हैं उस महांतम सभलता को और उसे प्राप्त करने के तरीकों को खोल सकते हैं इस पुस्तक को साथ अध्यायों में लिखा गया है जो बेहत सुंदर तरीके से एक दूसरे से जुड़े हुए है जैसे पहला अध्याय है विचार और चरित्र, दूसरा अध्याय परिष्टितियों पर विचार का प्रभाव वे तीसरा अध्याय है शरीर और स्वास्ते बर विचार का प्रभाव इसी तरह से यह लैबत तरीके से आगे बढ़ती है वह आपको विचार शक्ति का पूरा परीचे करवाती है यह पुस्तक आपको यह बताती है कि किस तरह हम अपने विचार रुपी यंत्र का प्रियोग कर सकते हैं जेम्स कहते हैं कि हम वास्तों में वही हैं जो हम सुचते हैं, हमारा चरित्र हमारे विचारों का फल है. आप अपने भग्या के निर्माता हैं यह नियम परम सत्य है कि जो खोजेंगे उन्हें मिलेगा जो दस्तक देंगे उनके लिए दर्वाजे खुलेंगे क्योंकि धैरिय, अभ्यास और निरंतर द्रड़ता के माध्यम से ही आप ज्यान के मंदिर में ताखिल हो सकते हैं जेमस आगे कहते हैं कि आप तब तक परिस्तितियों के द्वारा नियंतरित रहेंगे जब तक यह सोचते रहेंगे कि हम बहारी परिस्तितियों से नियंतरित होने वाले हैं आपने अगर नेपोलियन हिल के द्वारा लिखित पुस्तक ठिंकेट ग्रोरिच पढ़ी है तो आपने महसूस किया होगा कि विचार की शक्ति कितनी महान है विचार की शक्ति के माध्यम से क्या कुछ नहीं किया जा सकता है जेमिस के सुत्रों को और अधिक समझने के लिए हमें इस पुस्तक को भी पढ़ना या इसके ओडियोबुक सुननी चाहिए यह पुस्तक मूल रूप से एक कविता मन वह मूल शक्ति है जो हर कारिय को एक सांचे में डालती है और बनाती है के रूप में शुरू होती है बोध मता नुसार शुरूआत में दी गई कविता उस पुस्तक का सार होती है अगर आप उस कविता को समझ लेते हैं तो मान लीजिए आपने उस पुस्तक के सार को समझ लिया है और उसमें दी गई एक एसी चाबी को खोज लिया है जो आपकी प्रतीभा, शक्ती और जादू के ताले को खोल सकती है जेम्स एलन द्वारा लिखित पुस्तक एजे मैन तिंकेत का एक उपहर के रूप में आनंद लें यह चोटी सी पुस्तक अपने आप में एक महान खजाना लिये हुए आपके सामने है धन्यवाद, हिंदी ओडियो बुक टोट कॉम आपका दिन शुब हो हलो फ्रेंज, हिंदी ओडियो बुक में आपका स्वागत है आज हम जेम्स एलन के द्वारा लिखित पुस्तक एजे मैन थिंकेत सुन रहे हैं जेम्स एलन का जन्म सन 1864 में इंग्लेंड के लिसेस्टर में हुआ था उनके पिता का देहान उनके बच्पन में ही हो गया था जिससे उन पर वे उनके परिवार पर मुस्किलों का पहाड सा तूट पड़ा था एसी परिस्तितियों में उन्हें मात्र 15 साल की आयू में ही पढ़ाही बीच में ही छोड़ने पड़ी थी साल 1902 तक आते आते उन्होंने फैसला किया कि अब वे केवल लिखने का ही कारिय करेंगे इस दोरान उन्होंने अपने लेखन कारिय को कॉंट्रेक्टर्स के माध्यम से भी किया अपनी पहली पुस्तक फ्रों पावर्टी टू पावर पूरी करने के बाद वे इन्फराकोम जो कि इंग्लेंड का दक्षनी पस्चिम तट है वहाँ पर आकर बस कई थे जेम्स वहाँ अपनी मृत्यू परियंत साल 1912 तक रहे जेम्स एलल ने अपने जीवन में 19 बेहत सफल वे ज्यानवर्दक पुस्तके लिखी है आज आप जिस पुस्तक एजेमेन थिंकेत को सुनने जा रहे हैं यहे उनकी सर्वस रेष्ट पुस्तक मानी जाती है यहे पुस्तक विचार की शक्ती पर एक निबंद नहीं है बलकि ध्यान, खोज और अनुवहो का बहु आयामी फल है यहे पुस्तक सभी स्त्रियों और पुरुषों को इस सत्य को खोजने में मदद करने की कुजी है कि वे स्वेख खुद के निर्माता हैं वे अपने सुक दुख वे ज्यान अज्यान के मुख्य शिल्पकार उनके खुद के विचार ही होते हैं इनका निर्माता उनका खुद क मन ही होता है जेम्स एलन इल्फरा कॉम इंग्लेंड अध्याए एक विचार और चरित्र हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम हम वैसे ही हैं जैसा हम अपने मन में सोचते हैं इस मुहावरे ने केवल हमारे संपूर्ण अस्तितों को ही नहीं समेटा है बल्कि यह हमारे संपूर्ण जीवन की हर एक दशा, दिशा और परिष्टितियों पर पूर्ण रूपेन खरा उतरता है हमारा चरित्र हमारे संपूर्ण विचारों का ही संपूर्ण फल है हम वास्तों में वही हैं जो हम सोचते हैं जैसे बिना बीज के एक पोधा नहीं उग सकता उसी तरह हमारे विचा वीचारों का मूल कर्म है और यही हमारे सुकतु का फल है अतहम जो भी फल पाते हैं चाहे वो पिठे हो या कडवे ये सभी हमारे विचारों का ही परिणाम होते हैं। हम आज जो भी हैं, वह सब हमारे मन में उत्पन होने वाले विचारों के द्वारा रचित और निर्मित हैं। यदि हम अपने मन में अज्ञान से ओध प्रोध बुरे विचारों को पनपने देते हैं और सदा उन्हें ही पालते रहते हैं तो हम अपनी ओर दुख होए दर्द को ही आकरशित कर रहे हैं और जल्द ही हम दुख से गिरे होंगे जो हमारे बुरे विचारों का ही परिणाम होगा इसके विप्रीत यदि हमारे मन में हम स्वस्त और हिट कर विचार रखेंगे तो आनंद और सुख हमारा उसी तरह पीछा क करेंगे जैसे धूप में परचाई हमारा पीछा करती है पूरुस और श्त्री किसी नियम के द्वारा कोशल से रची रचना नहीं है बलकि ये तो एक उन्नत्ती है विचारों का जितना प्रभाव पूर्ण और द्रड़ परलोग में है उतना ही प्रभाव इस भोतिक जगत म भी है एक महान और इस्वर्य चरित्र कोई सैयोग से नहीं उत्पन होता बलकि वह लगातार सही इस्वर्य विचार सोचने और उनसे लगातार संबंद बनाई रखने से संभव है इसी प्रकिरिया के द्वारा नीच और पशुब्रती वाले मनुश्य लगातार पोशित किये जा रहे हैं जो दूस्ट वै ग्रनित विचारों का ही परिनाम है हम खुद के विचारों के द्वारा ही अच्छे या बुरे इंसान बनते हैं हमेशा हम अपने विचारों की शस्तर साला में उन शस्तरों का संधान करते रहते हैं जिनका प्रियोग हम हमेशा अपने नाश के लिए करते रहते हैं, हम उन उपकरणों को भी बनाते रहते हैं, जिन के द्वारा हम अपने जीवन को सुखत, आनंद में और शांती में बनाते हैं। जिनके निर्माता, कारीगर, पालक वे स्वामी हम स्वे होते हैं। इस युग की सबसे उर्जावान, ताकतवर, विश्वास से भरा हुआ दिव्य वचन और दिल को शुक देने वाला आत्मा से संबंदित यह सत्य है कि तुम अपने विचारों के मालिक, चरित्र को डालने वा और तुम्हारे पास ही रुपानतर्णकारी वे पुनरुथान की शक्ती है, जिसके द्वारा तुम खुद को वो बनाते हो, जो बनाना चाहते हो। हर परिस्थित को नियंतित करने की चावी तुम्हारे हातों में है। तुम अपने हर हाल के स्वामी होते हो, यहां तक कि अपने इस दशा के बारे में सोचते हो और उस सुत्र को जिससे तुमारा अस्तित्व है को अपनी पूरी ताकत लगा कर ढूनते हो तब तुम एक पुद्धिमान स्वामी के नजर ये से अपनी सभी शक्तियों को बुद्धि मता पूर्वक निर्देशित करते हो और अपने व खोज परियोग आत्म विशलेशन और अनुबहों के द्वारा अपने विचारों के सुत्र खोज कर आप भी एक बहतरिन मालिक बन सकते हैं आप जानते हैं कि सोने और हीरे को खोजने के लिए गहन खनन करनी पड़ती है इसी तरह तुम अपनी आत्मा की खान में गहराख हो दोगे तभी अपने अस्तितों से जुड़े हर सत्य जान पाओगे यदि तुम अपने विचारों को देखो नियंतरीत करो और उन्हें बदलते हो और दूसरों वै अपने जीवन और परिस्तितियों में हो रहे बदलाओं के कारण और प्रभावों को महसूस कर देख कर धर्यपूर्ण अभ्यास और परक करो अपने हर अनुबहों को यहां तक की हर दिल के छोटे छोटे बदलाओं को भी स्वें के बारे में आई बदलाओं के बारे में जानने के लिए प्रियोग करो जिससे समज, बुद्धी और शक्ति जो तुमें प्राप्त हो रही है उसे महसूस करो फिर तुम शायद बिना हुए यह नियम परम सत्य है कि जो खोजेंगे उन्हें अवश्य मिलेगा जो दस्तक देंगे उनके लिए दरवाजे अवश्य खुलेंगे क्योंकि द्रडता, धहर्य और अभ्यास के द्वारा ही तुम ज्यान के उज्वल मंदिर में प्रवेश कर सकते हो धन्यवाद, हिंद प्रवाई से अपने आपढ़ने दे सकते हैं, परंतु उसे चाहे जोता जाए या उसे खाली छोड़ा जाए, या उसकी उपेक्षा की जाए, उसमें कुछ ने कुछ उगेगा जरूर, या कहें कुछ ने कुछ फलीबूत अवश्य होगा, अगर उसमें कोई वीज नहीं बो पतवार को समय समय पर निकालता रहता है, और उसमें वो ही फल फूल और पेड़ पोदे आदी लगाते हैं, जिसकी माली को चाह होती है, या कहें आवशकता होती है, हमें भी अपने मन रूपी बगीचे को एक माली की तरह लगाता देखबाल करते रहना चाहिए, एशुद, बेकार, अनावशक और अनुचित विचारों को पहचान कर अपने मन से निकाल फेंकना चाहिए, वे आवशक, शुद, उप्योगी और उत्पादक विचारों को फलों और फूलों की करेश सहेज कर उनकी उचित प्रकार से देखबाल करते रहना चाहिए, इस प्रकिरिया का नियमों को प्रकट कर पाते हो, आप यह हमेशा बढ़ती सत्यता से यह भी समझ पाते हो कि कैसे आपके विचार की शक्तियां और मन के अन्य गटक आपके सच्चे चरित्र, सकारात्मक परिस्टितियां और उजवल भागय का निर्मान करने के काम में लगे हुए हैं, विचा नियमों की बाहरी परिस्टितियां आपके अंतरमन के विचारों से परस पर जुडाओ और तालमेल में रहेंगी, इसका मतलब यह बिल्कुल नहीं है कि हर समय जैसी आपकी परिस्टिती है, वह आपके पूरे चरित्र को ही दरसाती रहती है, इसका अर्थ यह है कि वे परिस सत्ता के नियमों के कारण ही है, आपको इस जगे आपके विचार ही लेकर आई है, आपके जीवन की सरंचना में सैयोग नाम की कोई चीज नहीं है, जो भी है, वह उस नियम का ही परिणाम है, जो अचूक है, यह बात उनके लिए उतनी ही सही है, जो अपनी परिस्टितियों के साथ तालमेल में कमी का अनुभव करते हैं, जितना कि उनके लिए जिने लगता है कि वे परिस्टितियों से संतोष्ट हैं, एक प्रगतिशील और जागरुक सत्ता के रूप में आप जहां पर हो, वहां इसलिए हो कि आप उससे सीख कर आगे बढ़ सको, जैसे आप परिस परिस्टितियों द्वरा प्रभावित प्राणी हो, तब तक आप परिस्टितियों की मार खाते रहोगे, लेकिन जब आपको यह अनुभव होगा, कि आप एक रचनात्मक शक्ती हो, और उस छिपी होई भूमी और बीज, जिससे परिस्टितिया पनपती है, पर अपना अध अधिकार जमा सकते हो, तब आप सही माइने में अपने खुद के स्वामी बन जाते हो, आतम परिक्षन और आतम सैयम का अभ्यास करने वाले सभी लोग यह जानते हैं, कि परिस्टितियां विचारों से ही उत्पन होती है, उन्होंने यह देखा है, कि उनकी परिस्टितियों में फेर बदल, उनकी मानसिक स्थिति में फेर बदल से सीधे अनुपात में होता है, यह सही है कि जब आप उत्सुता से अपने विचारों की कम्यों को दूर करने में स्वेय को लगा लेते हो, तब आप बहुत जल्दी प्रगती करते हैं, और बहुत सारे परिवर्तनों से जल्दी ही गुजरते हैं, हर विचार रूपी पीज, जिसे मन में विचारों के मध्यम से बोया जाता है, वह अच्छी उपज ही देगा, और देर सवेर किसी ने किसी कारिय की रूप में फलता पूलता है, वह उसमें परिस्थिति रूपी फल अवश्य लगते हैं, अच्छ जाई की चरम सीमा तक ले जाने के लिए, प्रिये वह अप्रिये बहारी प्रिस्थितियों के वे मुख्य गटक हैं, आप अपने बोय की फसल काटने वाले स्वें होने के नाते, कष्ट और आनंद दोनों का ही अनुभव करते हो, वह उनसे सीखते हो, जिने आप अपने पर ह भावी होने देते हो, एसी आंत्रिक इच्छाओं, आकांक्षाओं और विचारों का अनुसरन करते हुए, अपने जीवन की बहारी परिस्थितियों के रूप में उनकी पूर्णता तक पहुशते हो, उन्नती और अवनती के नियम सब जगय लागू होते हैं, कोई भी व्यक एक आये कि ही किसी बहारी शक्ती के दवाव में आकर अपराद से नहीं गिर जाता, उसके मन में आपरादिक सुक्षों विचार गुप्त रूप से पनप रहा होता है, जो आवसर मिलते ही अपनी पूरी शक्ती से प्रकट होता है, परिस्थितियों व्यक्ति को नहीं बनाती बलकि उस व्यक्ति का विचार जैसा है, उसके लिए वैसी परिस्थिति प्रकट करती है, शिवाई हमारे स्वें के बुरे इरादों के ऐसी कोई भी परिस्थिति नहीं होती, जो हमें बुराईयों या कष्ट की और नीचे ले जा सके, इसी प्रकार ऐसी भी कोई स्थिति न नहीं हो सकती, जो हमारी बिना आच्छी और सफल आकांक्षाओं को निरंतर उप जाए, हमें पुन्य, सफलता और उससे जुड़े आनंद की और उपर ने उठाए. इस प्रकार से हम यह जान जाते हैं, कि अपने विचारों के स्वामी होने के नाते हम स्वे को बनाते हैं, अपनी परिस्थितियों और वातावर्ण को आकार देते हैं, और उसके रचियता भी हमी होते हैं. हम जो चाहते हैं उसे आकर्षित नहीं करते बलकि हम उसे अपनी और आकर्षित करते हैं जो हम है हमारी महतव कांक्षाईं, हमारी पसंद और हमारी इच्छाईं कदम कदम पर निश्पल होती रहती है हमारे आंत्रिक विचार और इच्छाएं स्वें की खुराग जो चाहे अच्छा हो या बुरा उसी के द्वारा पोशित होती है वह दिव्यता जो हमें आकार देती है वह हमारी आत्मा है जो हमारे अंतरमन में है हम स्वें के द्वारा ही बंदी बनाए गई होते हैं हमारे स्वें के विचार और कर्म हमारे भग्य के जेलर है यदि वे तुछ हैं तो हमें बंदी बनाते हैं और अगर वे अच्छे हैं तो हमें मुक्त करते हैं आपने कभी न कभी यह मैसूस अवश्य किया होगा कि हमें वह नहीं मिलता जिसके हम इच्छा करते हैं या जिसके लिए प्रार्थना करते हैं लेकिन आपको पता है कि हमें वह मिलता है जो हम सही तरीके से कमाते हैं क्योंकि हमारी इच्छाई और प्रार्थनाई तभी पूर्ण होती है जब वे हमारे विचारों और करम से तालमेल में होती है इस द्रिश्टी कोण से देखें तो परिस्तितियों से लड़ने का हमारे जीवन में क्या आर्थ है इसका सीधा सा आर्थ है कि हम हमेशा बाहरी परभावों से लड़ते रहते हैं वे साथ ही साथ उसके कारणों को अपने मन में पोशित वे सनक्षित करते रहते हैं। यह कारण या तो जागरुक बुराई या फिर ए जागरुक कमजोरी का रूप धारन कर लेता है। लेकिन चाहे वे है जो कुछ भी हो वे है धारन करने वाले के प्रेतनों को द्रड़ता से रोपता है और किसी हल को खोजने को मजबूर करता है। हम मेंसे ज़्यादातर लोग अपनी परिस्तितियों में सुधार लाना चाहते हैं। परन्तु स्वे में बिल्कुल भी सुधार नहीं लाना चाहते और इसलिए हम बंदन में रहते हैं। यदि हम सच्चे आत्म परिक्षन से मूँ नहीं चिपाएं तो हम कभी भी वह पाने से वन्चित नहीं होंगे जो हमारा दिल चाहता है। यह सभी भोतिक विशों के लिए उतना ही सही है जितना की देवी विशों के लिए। यदि हम केवल संपत्ति प्राप्त करना चाहते हैं तो अपने लक्षय को पाने से पहले हमें अपने महान व्यक्तिकत त्याग करने के लिए तयार होना चाहिए और हम में से वे शशक्त और शांत जीवन चाहते हैं उनके लिए तो कितना और कुछ करना होगा कुछ लोग जो गरीबी से बाहर निकलना चाहते हैं वे हमेशा इस बात के लिए व्याकुल रहते हैं कि उनके आसपास का माहुल और घरेलू सुख सुविदाएं सुधरने चाहिए लेकिन इन परिस्थितियों को बदलने के लिए कि ये जाने वाले काम से जी चुराते रहते हैं वे मानते हैं कि अपने मालिक जहां वे काम करते हैं उसे दोका देते रहते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि उन्हें बहुत कम तनक्वा मिलती है इसलिए वे जो कर रहे हैं वह सही है ये लोग इस सादार्ण से मूलभूत सिद्धान को नहीं समझ पा रहे हैं जो कि सच्ची समर्दी का आधार है और नैकेवल अपनी गरीब स्थिती से बाहर निकलने के लिए योग्य हैं बलकि बुरी परिशितियों के बारे में सोच सोच कर उसे वास्तों में अपने जीवन मे आकरशित कर लेते हैं एसे लोग कमजोर, आलसी और हमेशा ब्रहमित विचारों में जी रहे होते हैं कुछ अमीर लोग हैं जो पेटुपन की वज़े से लगातार दर्दनाग बिमारियों से ग्रस्त हैं वे इन बिमारियों से चुटकारा पाने के लिए धेर सारा पैसा करना चाहते हैं परन्तु ज्यादा खाने की आदत को बदलने के लिए तयार नहीं है वे ज्यादातर चकपटे और मज़ेदार खाने की अपनी इच्छा को हमेशा संतुष्ट करना चाहते हैं और अच्छा स्वास्थे भी चाहते हैं एसे लोग अच्छे स्वास्थे के प्रतिष्टा और सम्रद्धी दोनों ही मामलों में दिवाला निकल जाता है तब ये लोग परिष्टितियों को दोस्ट देते रहते हैं लेकिन वे यह नहीं जानना चाहते कि अपनी इस परिष्टिति के वे ही पठकता लेखक हैं ये तीन उधारण मातर इस सत्या को बताने के लिए कहे गए हैं कि लोग अपनी परिष्टितियों को बिना जाने निरंतर उन विचारों और इच्छाओं को प्रोचसाहित कर रहे हैं जो उन अच्छे फल से संभवते तालमेल नहीं खाते हैं जो वे चाहते हैं वे ऐसा करते कि हम अपने मन और जीवन में विचार के नियम के करम को खोजेंगे और जब तक ऐसा नहीं होगा तब तक केवल बाहरी तथ्य तरक के लिए प्रयाप्त नहीं हो सकता परिष्टितियां फिर भी इतनी जटिल हैं विचार इतना गहराई से पैठा है और व्यक्ति व्यक्ति मे इनी कारियों में इमानदार हो सकता है परंतु अभाव ग्रस्त है जबकि दूसरा व्यक्ति कई कारियों में बेइमान हो सकता है फिर भी खूब संपत्ति हासिल करता है और इसका आधिकतर मतलब निकाला जाता है कि कोई व्यक्ति इसलिए ऐसफल होता है क्योंकि वह इमानद है और इमांदार व्यक्ति लगबग पूरी तरह से पुन्यात्मा है गहन ग्यान और विस्तरत अनुभव के आधार पर यह निर्ने कलत पाना चाता है बैवान व्यक्ति में भी कुछ ऐसे परसंसनियगुण हो सकते हैं जो दूसरों में नहीं है और इमांदार व्यक्ति में कु कष्ट का भी अनुभव करते हैं बैवान व्यक्ति उसी तरह से कष्ट या हर्ष का अनुभव करता है मानव एहम को यह मानना अच्छा लगता है कि व्यक्ति अपने सद्गुणों के कारण कष्ट में होता है परन्तु जब तक हम अपने मन से हर रोगी कटू और एशुद व हमारे बुरे विचारों के कारण है नै कि हमारे अच्छे गुणों के फलसो रूप है उस परम पूर्णता के पत पर पहुँचने से बहुत पहले हमें अपने जीवन और मन में कारिय शील उस महान नियम का पता चल जाएगा जो पूर्णते अन्याई संगत है जो बुरे के बदले अच्छा या अच्छे के बदले बुरा नहीं देगा जब हमें ऐसा ज्ञान होता है तब हम यह जान पाते हैं अपने पूर्ण के अज्ञान और अंदेपन को देखते हुए कि हमारा जीवन अभी और सदा से ही न्याई संगत रहा है हमारे पूरों के सारे अच्छे या बुरे अनुभाव हमारे विक्षित होते हुए फिर भी एविक्षित आत्मा के ही उचित परिनाम है। अच्छे विचार और कर्म कभी भी बुरे परिणाम नहीं दे सकते और इसके विपरीत भी इतना ही सही है कि बुरे विचार और कर्म कभी अच्छे सुखद परिणाम नहीं दे सकते हम प्रकरती जगत में इस नियम को पहली बांती जानते हैं और समझते हैं वे इसके अनुसार काम भी करते हैं कि आम के बीच से आम का पेड़ ही उगेगा और बबूल के बीच से केवल बबूल का पेड़ ही उगेगा और वैसे ही फल देगा लेकिन कुछ ही इसे मानसिक वे नैतिक जगत में समझते हैं जबकि हमारे विचारों के मामले में भी यही नियम लागू होता है वहाँ भी यह उतना ही सहजवे अटल है, इसे नय समझने पर हमें परेशानी उठानी पड़ती है, और तब ये नियम हमारी इच्छाओं के अनुरूप सहयोग नहीं देते हैं। कश्ट वे पीडा गलत दिशा में लगाए गए गलत विचारों का प्रभाव है। यह एक संकेत है कि हमारा अपने आफ से, अपने अस्थितों के नियम से तालमेल नहीं रहा है। कश्ट का एक मात्र और उचतम कारिय है शुद्धी करना। वे है सब जो बेकार और अशुद्ध है उसे जला देना, वे जो शुद्ध हैं उनके लिए कश्ट खत्म हो जाते हैं। एक बार जब सोने से मेल हट जाता है, तो उसे जलाते रहने का कोई मतलब नहीं होता है। और इसी तरह से पूर्ण रूपेन शुद्ध वे साक्षातकारी पुरुष कश्ट में नहीं रहता। वे है परिष्टितियां जिनका हम कश्ट से सामना करते रहते हैं, वे हमारी मानसिक वी संगतियों का परिणाम है। वे परिस्तितियां जिनका हम क्रपा वै आनंद से सामना करते हैं, वे हमारी मानसिक संगत्य का नतीजा है। क्रपा, आनंद, मानसिक पवित्तरता ही बोधिक संपत्य की अधिक्ता का माप नहीं है। और यहा भी नहीं कि बुरे विचार ही एकमात्रकष्ट, प्लेश और दुख ही बहुतिक संपत्य की कमी का परिमाप है कुछ लोग दुखी और अमीर होते हैं, कुछ लोग धन्य और अमीर भी होते हैं, पवित्रता और अमीरी तभी जुड़ते हैं, जब धन को सही और विवेक से कमाया और इस्तेमाल किया जाता है, गरीब अधिक पीडा का अनुवव तब करते हैं, जब उन्हें लगता है कि बि जब तक हम खुश, स्वास्ट और सम्रद नहीं होते तब तक हमारी सही अवस्था नहीं होती। खुशी, स्वास्थे और सम्रदी का हमारी परिस्तितियों के आंत्रिक और बाहरी स्थिति से तालमेल का ही परिणाम है जब हम शिकायत वे तिरिसकार करना बंद कर देते हैं और उस छिपेवे नियम को जो हमारे जीवन को संचालित करता है उसे ढूंडना शुरू करते हैं हम दूसरों पर अपने कष्ट का कारण होने का आरोप लगाना बंद कर देते हैं और हम शशक्त और स्वस्त विचारों को अंतरमन में बढ़ाने लगते हैं हम परिस्तितियों पर चिखना चिलाना बंद कर देते हैं वे अपनी तिव्र प्रगती के लिए अपने अंदर प्यूज शक्तियों और संभावनाओं को खोज करके एक साधन के रूप में प्रियोग करना शुरू कर देते हैं इस सत्या का प्रमान हर इंसान में है और इसलिए नियमित आत्म परिक्षन और आत्म विसलेशन की सरल परताल द्वारा इसे जाना जा सकता है हम मूलबूत तोर अगर अपने विचारों को बदलते हैं तो हम अपने जीवन की बहुतिक परिस्तितियों में आई त्वरित बदलाओ को देखकर आश्चरे चकित रहे जाएंगे कभी कभी हमें लगता है कि हम अपने विचारों को गुप्त रख सकते हैं परंतु ऐसा नहीं है वे जल्दी ही आदत में बदल जाते हैं और आदत परिस्तितियों का रूप ले लेती हैं बुरे और निम्नस्तर के विचार आक्रोश और नशे की आदत बनाते हैं जो पीडा, कर्ष्ट और गरीबी का रूप लेते हैं किसी तरह के भी विनाशकारी विचार अन्सुल जी ठकाव आदतें बन जाती है जो ध्यान भंग करने वाली और वीपरीत परिस्तियों का आकार ले लेती है डर संचे और एनिलनायक विचार कमजोर और बेमेल आदतों का रूप ले लेते हैं जो ऐसफलता गरीबी और निर्वरता की परिस्तियों के रूप में आकार लेती है आलसी विचार बेह दंड मिलने वाली परिस्तितियों का आकार लेते हैं हर तरीके से स्वार्थी विचार, स्वार्थी पन का रूप लेते हैं जो उन परिस्तितियों को आकरशित करते हैं जो दुखदाई होती है दूसरी और हर तरह के सुंदर विचार कृपा और अच्छाई का रूप लेते हैं जो प्रिय और सुकद परिस्तितियों को आकार देते हैं रचनात्मक विचार आत्म सैयम और संतुलित मन का रूप लेते हैं, जो शान्ती और विश्रान्ती की परिस्तितियों का आकार लेती है। साहस, आत्मनिर्बर्टा और निर्ने के विचार शशक्त और फल्लाई आदतों का रूप लेते हैं, जो सफल्ता, प्रचूर्ता और मुक्ती की परिस्तियों को आकारदेती है, पूर्जापूर्ण विचार सफाई पसंद व्युद्धमी आदतों को आकारदेती है, म्रदूल के लिए श्वय को भूल जाने की आदत का रूप लेते हैं, जो निश्चित और स्थाई प्रचूरता वे सच्ची समर्दी की परिश्चितियों को आकार देती हैं। हमारे अपने द्वारा काम करती हैं, जिससे कि हम इन विचारों का आनंद उठा सकें, जिने हम पोशित करते हैं और एसे अवसर प्रस्तूत होते हैं, जो जल्दी ही अच्छे और प्रभावशाली विचारों को सतैपर ले आते हैं। जिससे कि हमारे शशक्त संकल्प को मदद मिले, जैसे ही हम अच्छे विचारों को बढ़ावा देते हैं, तो कोई भी दुर्भाग्या हमें शर्म और कष्ट से नहीं गेरता है। संसार हमारा बहूरूत दर्शी के लिडोस्कोप है, और हर क्षन जिन विभिन रंगों को प्रस्तूत करता है, वे हमारे सतत उबरते विचारों के अद्बुत चित्र हैं। धन्यवाद, hindi-audiobook.com, आपका दिन शुब हो। चाहे फिर वे सोच विचार कर चुने गए हों या स्वत्य प्रकट हुए हों। मन के दुशित, नकारात्मक वे बुरे विचारों के कारण हमारा शरील बिमार पढ़ जाता है, जिससे हम पतन की और अक्रसर होते हैं। और अगर हमारे मन में खुश, सुन्दर, सुवस्त और सकाराफ़क विचार हैं, तो इनकी आज्या पर हमारा शरील सुन्दर, सफल और योवन से बरपूर सूसजित हो जाता है। रोग और स्वास्ते की भी परिस्तितियों की तरह हमारे विचारों में जड़े होती है। रोग ग्रस्त विचार अपने लिए आपके शरीर को बिमार बना लेगे। समय समय पर होई रिसर्च में यह पाया गया है कि डर के विचार व्यक्ति को उतनी ही जल्दी मार डालते हैं जितनी जल्दी एक बंदूग की बुलेट। वे लाखों लोगों को निरंतर इसी तरह धीरे धीरे मार रहे हैं। जो लोग किसी जानी पहचानी या अंजान बिमारी के डर में रहते हैं। बिमारी उन्हें देर सवेर अपनी पकड में ले ही लेती है। बिमारी की यह चिंता जल्द ही पूरे शरीर को निरोटसाहित कर देती हैं। और रोग को शरीर में प्रवेस करवाने के लिए इसे कमजोर बना देती है। नकारात्मक वे अशुद्ध विचार चाहे शारिरिक तोर पर प्रहार ने करें। लेकिन नाडी मंडल पर नकारात्मक प्रवाव अवश्य डालते हैं और उन्हें कमजोर कर देते हैं। सुन्दर, सकारात्मक, शुद्ध वे प्रसन्द विचार शरीर को जोस और लवण्य से सुसच जित करते हैं। शरीर नाजुक और ढलने वाला यंत्र है, यह उन विचारों पर ततकाल प्रतिक्रिया करता है, जो उस पर प्रवाव डालते हैं। जब तक लोग नकारात्मक विचारों को फैलाते रहेंगे, तब तक उनमें अशुद्ध और जहरिला रक्त बहता रहेगा। शुद्ध हरदय और मनन से, शुद्ध जीवन और शुद्ध शरीर उत्पन होता है, दुशित वे नकारात्मक मन से, दुशित वे नकारात्मक शरीर वे जीवन ही उत्पन होते हैं। विचार ही कर्म, जीवन और प्रक्टिकर्ण का स्रोत है, स्रोत को अगर शुद्ध करेंगे तो सब शुद्ध हो जाएगा, अच्छे स्वास्ते की चाहत में जो लोग भोजन का तरीका या शैली बदलते हैं, यह तब तक उनकी मदद नहीं करेगा, जब तक वे अपने विचा करक जीव से डरने की आउशकता नहीं है, स्वस्त विचार स्वस्त आदते मनाते हैं, यदि आप शरीर को पूर्ण स्वस्त रखना चाहते हो, तो अपने मन की रक्षा करो, यदि आप अपने शरीर का नविनी करन करना चाहते हो, तो मन को सुन्दर बनाओ, तुर्भावना, इरशा, निराशा, नकारात्मक्ता और उदासी के विचार शरीर के स्वास्ते और उसकी चमक को लूट लेते हैं चिटचिटा चेहरा एकाएक नहीं बनता है वह उग्र विचारों से बनता है जुरियां जो चेहरे पर खराब दिखती हैं वे मुर्खता, पीड़ा और गमंड के कानूत्पन होती है आप अवश्य ही किसी ने किसी ऐसे बुड़े चेहरे को जानते होंगे जो तेजस्वी और एक छोटे बच्चे की तरह मुस्कुरहट के साथ चमक से भरा हुआ होगा और एसे चेहरे भी आप अवश्य देखती होंगे जो निराशा की जुरियों के कारण उम्र से पहले ही बुड़े दिखाई देने लगे होंगे एक चेहरा खुशी वे सकारात्मक्ता का वे दूसरा चेहरा नकारात्मक्ता वे बुरे निराशा जनक विचारों का परिणाम है एक शशक्त शरीर, चमकिला, खुश और शान्त चेहरा तब तक ही रह सकता है जब तक आप अपने मन में हर्ष, सत्भावना और शान्त विचारों को आने की खुली चुट देते हो बुजुर्ग लोगों के चेहरों पर सहनुबूती की जुर्या होती है जो सशक्त और सुद्ध विचारों से बनती है लेकिन बहुत से नकारात्मक भावनाओं द्वारा भी बनती है इन में हम तब तक फर्क नहीं का सकते जब तक उनके विचारों को ने जान ले जिनोंने धर्म संगत जीवन जिया है उनका जीवन एक अस्त होते सूर्या की तरह शान्ति पूर्ण, स्तब और म्रदूल हो चुका होता है हाल ही में मैंने एक दार्षनिक को उनकी मरत्यों सियापर देखा वो उम्र के अलावा बूरे नहीं थे उनकी मरत्यों उतनी ही मीठी और शान्ति पूर्ण थी जितना उनका जीवन था शारिरिक विमारियों को दूर भगाने के लिए खुश दिल विचारों से अच्छा कोई डोक्टर नहीं है दुख और शोग की काली परचाई को हटाने के लिए सदभावना जैसी तसल्ली देने वाली कोई चीज नहीं हो सकती सदा दूसरों के बारे में बुरा सोचना द्वेस रखना शक करना और इर्शा के विचार रखना एसा ही है जैसा स्वय निर्मित जेल में रहना परंतु सब के बारे में अच्छा सोचना सब के साथ खुश रहना धहरिये के साथ यह सीखना कि उनमें केवल अच्छाई ही देखना एसे निस्वार्थ विचार स्वरक्कियोर ले जाते हैं दिन प्रती दिन हर प्राणी के प्रती शान्ति के विचार रखना आप में अध्वुत शान्ति लाएंगे धन्यवाद हिंदी ओडियोबुक टोट कॉम आपका दिन शुब हो जब तक कोई भी विचार उदेश्य के साथ नहीं जोड़ा जाता तब तक कोई भी प्रतिभा पूर्ण उपलब्दी नहीं बनती बहुत से लोग अपने उच्तम विचार जीवन के सागर में दिशाहिन गती से बहने देते हैं जीवन में विचारों की दिशाहिनता बहुत बूरी होती है अगर जो लोग विपत्ति और विनाश्य से दूर रहना चाहते हैं तो उनको इस प्रकार बहने से स्वें को रोकना होगा जिनके जीवन में कोई मुख्य उदेश्य नहीं होता वे बहुत ही जल्दी तुछ चिंताओं, डर, परेशानियों और अपने प्रति दया रखने के भाव से ग्रस्त हो जाते हैं और ये सभी कमजोरी के लक्षन होते हैं ये ठीक वैसे ही ऐ सबलता, ऐ प्रशंता और कमी की ओर ले जाते हैं जैसे सोच समझ कर आयोजित किये अगय अपराद होते हैं क्योंकि कमजोरी शक्ती विक्षित करने के ब्रमाहंड में टिक नहीं सकती हमें एक नयाय संगत उदेश्य के बारे में विचार करना चाहिए वै उसे यथार्थ बनाने के लिए कारियसील होना चाहिए हमें अपने उदेश्य को विचारों के केंदर में रखना चाहिए उदेश्य बनाते समय हमारी प्रकृति कैसी है उसके अनुसार वह आध्यात्मित या फिर बहुतिक लक्षा का रूप ले सकता है परन्तु वह जोगी हो हमें उस उदेश्या पर द्रड़ता से अपनी विचार सक्ती को केंदित करना चाहिए हमें इस उदेश्या को अपना उच्चतम करतव्य बनाकर उसकी प्रगती के लिए स्मय को समर्पित कर देना चाहिए वह अपने विचारों को क्षणिक रूचियों, चाहतों और कल्पनाओं के पीछे नहीं भागने देना चाहिए यह आत्म सैयम का राजसी मार्ग है और विचार की सच्ची अकागरता है यदि हम बार-बार अपने उदेश्य को पाने में ऐसफल हो रहे हैं तो यह तब तक होता रहता है जब तक हम अपनी कमजोरी से उपर नहीं उट पाते हैं और इससे हम चरित्र के सामर्थे को प्राप्त करते हैं वह सच्ची सफलता का मापदंड होता है वह यह भविश्य के सामर्थ है और विजय की नई शुरूवात होती है जिनका कोई महानुदेश्य नहीं होता है उन्हें अपने विचारों को करतव्य के अचूप प्रदर्शन पर केंद्रित करना चाहिए फिर चाहे उनका कारिय कितना ही छोटा क्यों नई दिख रहा हो केवल इसी तरीके से विचारों को एकत्रित करके केंद्रित किया जा सकता है वह संकल्प और उर्जा को विख्षित किया जा सकता है इसे सिद्ध करने के बाद एसा कोई भी लक्षे नहीं रहे जाता है जिसे प्राप्त नहीं किया जा सकता हो कमजोर आत्मा अपनी कमजोरी को जानते हुए और इस सत्य में विश्वास रखते हुए कि सामर्थ्य, प्रेयतन और अभ्यास द्वारा विक्सित की जा सकती है वे तुरंत ही प्रेयतन सील हो जाती है और प्रेयतनों द्वारा सदा विक्सित होती रहती है और अंत में दिव्य रूप में शशक्त हो जाती है जैसे शारिरिक तोर पर कमजोर लोग सतर्क और धहर्यपूर्ण प्रशिक्षन द्वारा अपने आपको सशक्त बना सकते हैं वैसे ही कमजोर विचार वाले लोग सही सोच का अभ्यास करके अपने आपको सशक्त बना सकते हैं दिशाहिंता वे कमजोरी को दूर करके किसी भी उदेश्य के साथ सोचना उन सशक्त लोगों की स्रेणी में पहुंचना है जो की सफलता प्राप्ती के लिए एक मार्ग के रूप में पहचानते हैं और जो सब परिस्तितियों को अपने अनुकूल बनाते हैं और जिनके विजा करने का एक सीधा मार्ग बिना दाएं बाएं देखे तैयार करना चाहिए अपने अंदर छुपे वे संस्य वे डर को शक्ती से निकाल फेंकना चाहिए ये वे विचेदक तत्व हैं जो प्रेतन की सीधी रेखा को तोड़कर उसे तिरचा एप्रभावी वे बेकार बना देत हैं संस्य और डर के भाव के विचारों से कभी कुछ भला नहीं हो सकता है वे हरदम ऐसा पलता की और ले जाते हैं उदेश्य पूर्जा करने की शक्ती और सभी शशक्त विचार तब रुख जाते हैं जब मन में संस्य और डर के विचार घुच जाते हैं कुछ करने की इच् सबसे बड़े शत्रू हैं और वहे लोग जो उसे बढ़ावा देते हैं उन्हें मारते नहीं बलकि वे हर कदम पर निश्वल होते रहते हैं जिनोंने संस्या और भैपर विजय पाली है उन्होंने ऐसा बलता को जीत लिया है उनका हर विचार समर्ते से जुड़ा हुआ है और स किसे फलफूल देते हैं जो समय से पहले नहीं गिर जाते हैं बिना किसी भैके उदेश्य से जुड़ा हुआ विचात रचनापनों शक्ति बन जाता है वे जो यह जानते हैं वे तयार हैं बटकते विचारों और उतरते चरते समवेदनाओं की गठरी से ज्यादा कुछ उच प्रुक और बुद्धिमान शाशक बन जाते हैं धन्यवाद हिंदी ओडियोबुक टोट कॉम आपका दिन शुब हो आप जो भी पाते हो या पाने में ऐसफल होते हैं तो यह सब आपके विचारों का सीधा सीधा नतीजा है इस न्यायपूर्ण व्यवस्थित संसार में जहां संतूलन की कमी विनास ला सकती है वहां व्यक्तिकत जिम्मेदारी अवश्य पूर्ण होनी चाहिए आपकी ताकत या कमजोरी सफलता या एसफलता जैय या पराजय सुख या दुख जैसी कोई भी दसा केवल आपकी ही है किसी दूसरे की नहीं है जैसा आप सोचते हैं वैसे ही आप हो जैसा आप सोचते रहते हैं वैसे ही आप बन जाते हैं शशक्त लोग कमजोर लोगों की मदद तब तक नहीं कर सकते जब तक कमजोर लोग मदद लेने के लिए तयार नहीं होते जिस मजबूती को वे दूसरों में देखते हैं उन्हें अपने प्रेतनों के द्वारा उस सामर्थ्य को विक्सित करना होगा केवल और केवल हम खुद ह अपनी दसा को बदल सकते हैं दबाने वाले वे दबने वाले वास्तों में अपने आपको सताने में सहयोगी होते हैं बलकि देखने में यह लगता है कि वे एक दूसरे को सता रहे हैं पूर्ण ग्यान करम के नियम को दबाने वाले की कमजोरी में और दबाने वाले की दूस प्रियुक्त शक्ति में देखता है। हमें अपने विचारों को अति भोगवादी होने से उपर उठाना चाहिए। हमें सफलता पाने के लिए सभी स्वार्थों को नहीं तो कुछ को तो छोड़ना ही होगा। अगर हमारे सभी विचार भोगवादी हैं जिससे हम ने तो ठीक प्रकार से सोच सकते हैं और ने ही ठीक योजना बना पाते हैं। इसलिए हम जादातर क्षेत्रों में ऐसफल होते हैं। वे हमारी संसारिक सफलता इस बात के सीधे अनुपात में होगी कि हमने किस हद तक स्वार्थी भोगाशक्त विचारों पर काबू पालिया हैं। और अपने मन को अपनी योजनाओं के विकास और अपने संकल्प और आत्म विश्वास को सशक्ट करने में लगाया है। हम जितनी उच्चता आपने विचारों में लाएंगे उतने ही ज़्यादा धरम संगत, सही और आदर्श्वादी हम बन पाएंगे। और उतनी ही ज़्यादा हमारी सफलता होगी वे हमारी उपलवतियां उतनी ही अधिक आशिरवादित वे स्थाई होगी। लोभी, बै-इमान वे दूस्ट इंसान का साथ ब्रमांड कभी नहीं देता। लेकिन सरसरी तोर पर लज सकता है कि ऐसा हो रहा है। वे है इमानदार, उदार हर्दे, वे पुन्यात्मा की मदद करता है। समस्त योगों के महान शिक्षकों ने यह अलग-लग तरीके से दुनिया को बताया है कि इसको जानने वे सत्या साबित करने के लिए आपको विचारों को उच्च करके अपने आपको पुन्यात्मा बनाने में कारियरत रहना है। बोध्धिक उपलब्दियां ज्यान की खोज या जीवन और प्रकर्ति में सुंदरता वे सत्य की खोज में अरपित विचारों का नतिजा है। जो लोग लगातार पुन्य वे उच्च विचारों की भावना रखते हैं, जो उन सब पर चिंतन करते हैं, जो शुद्ध वे निश्वार्त हैं। सूर्य और चंदर की पूर्णता की तरह अवश्य ही अपने चरित्र में पुन्यात्मावे ज्यानी बनते हैं और एक प्रभावशाली और धनी स्थिति तक उपर पहुंचते हैं। हम संसार में उच्छ सफलता पा सकते हैं और अध्यात्मिक लोक में भी उच्छ स्थिति तक उठ सकते हैं और दमभी, स्वार्थी वे दुसित विचारों को अपने में समा कर हम कमजोर और दुर्भग्य शालिश्थिति में गिर सकते हैं। सही विचार द्वारा प्राप्त विजे को केवल सार्थकता द्वारा ही बनाई रखा जा सकता है। वे जिने बहुत कम मिलता है उन्हें तोड़ा त्याग भी करना चाहिए और जो ज़्यादा प्राप्त करते हैं उन्हें ज्यादा त्याग करना चाहिए। जिने उच्छतम मिलता है उन्हें महान त्याग करना चाहिए। धन्यवाद हिंदी ओडियो बुक डोट कॉम आपका दिन शुब हो। जेम्स एलन अध्याए छे परिकल्पनाएं और आदर्ष। स्वपन देखने वाले इस संसार के मसीहा हैं जिस तरह से द्रश्य जगत एद्रश्य द्वारा पोशित है। उसी तरह मानवता सभी परिक्षाओं, गल्तियों और कष्ट में उसके योगी स्वपन देखने वालों की सुन्दर परीकल्पनाओं द्वारा पोशित होती है। मानवता अपने स्वपन द्रश्टाओं को भूल नहीं सकती, वे उनके आधर्शों को एसे ही फीका पड़कर मर जाने नहीं दे सकती, वह उनमें रहती है, वह उन्हें वास्त्विक्ताओं जैसा मानती है, जैसे की एक दिन वह उन्हें देखेगी और जान पाएगी। संगीतकार, मूर्तिकार, चित्रकार, कवी, पैगंबर, रिशी ये जगत के परे की दुनिया के बनाने वाले हैं, स्वरग के शिल्पकार हैं, यह जगत सुन्दर है क्योंकि ये इसमें रहते हैं, उनके बिना श्रमकारी मानोता मिट जाएगी। जो अपने हरद्य में एक सुन्दर परिकल्पना को वै उच्च आदर्स को संजोते हैं, एक दिन उसे साकार कर पाएंगे। कोलंबस ने एक दूर देश की कल्पना को संजोया था और उसने उसे खोज निकाला। कोपर निकस ने संसारों की अनेकता और एक विस्तरत ब्रमहंड के होने की परिकल्पना को पोशित किया था और उसने उसे प्रकट भी किया। भगवान बुद्ध ने निश्कलंक सुंदरता और पूर्ण शान्ति के अध्यात्मिक जगत की परिकल्पना को संजोया था और उन्होंने उसमें प्रवेस भी किया। अपनी परिकल्पनाओं को पोशित करो, अपने आदर्सों को पोशित करो, तुम्हारे हर्दय में जो संगीत उमडता है, मन में जो सुंदरता रूप लेती है, तुम्हारे सुक्षमतम विचारों को जो खोबसूर्ती लपेटती है, उसे पोशित करो, क्योंकि उन सब में से हर्षपूर्ण परिष्थितियां और स्वर्ग पूर्ण वातवण पन पेंगे और बढ़ेंगे यदि तुम इनके प्रती सचे रहो तो तुम्हारे संसार का अंतत्य निर्मान होगा चाहने से तुम पाओगे आकांक्षा रखने से प्राप्त करोगे क्या हमारी निम्नतम इच्छाओं को संतुष्टि का पूर्ण माप मिले और हमारी सुद्धतम आकांक्षाएं पोर्षण की कमी से नष्ट हो जाएं ब्रमान्ड ये नियम ऐसा नहीं है एसी दसा में चीजों को प्राप्त नहीं किया जा सकता मांगो और तुम्हें मिल जाएगा उच्छ स्वपन देखो और जैसे तुम स्वपन देखोगे तुम वैसे बन जाओगे तुम्हारी परिकल्पना उसका वचन है जो तुम एक दिन बन जाओगे तुम्हारे आधर उसकी भविश्यवानी है जिसे तुम अंत में परदा उठा कर देख सकोगे मानव उपलब्या सबसे पहले और लंबे समय तक एक स्वपन थी ओक का व्रक्ष मंजू फल में छिपा होता है चिडिया अंडे में पलती है और आत्मा की उच्चतम परिकल्पना में जागरत देवदूद चलते हैं स्वपन वास्विक्ता के वीज है तुम्हारी परिस्तित यहां हो सकता है प्रतिकूल हो परंतु वे एसा लंबे समय तक नहीं रहेंगी यदि तुम एक आदर्श को मन में रखकर उसे पाने के लिए जीजान लगा दो बाहर शांत खड़े रहे कर तुम अंतर में यात्रा नहीं कर सकते एक यूवती है और एक यूवक है दोनों ही ग दोनों ही बेहतर जिंदगी के सपने देखते हैं और वे बुद्धी, कृपा, सिष्टता और सुंदर्था की कल्पना करते हैं वे मानसिक तोर पर एक आदर्श जीवन परिस्टी की कल्पना करते हैं एक विस्तरत सुतंतर्था की परिकल्मना करते हैं और एक बड़ी आकांक व्याकुल्था उन्हें करम करने के लिए उक्साती है और वे अपने खाली समय वे साधनों को चाहे वे अभी कम है अपने सोही शक्तियों और साधनों के विकास में लगाते हैं। शिक्र ही उनके मन इतने परिवर्तित हो जाते हैं कि वह वरक्षाप उन्हें बांद कर नहीं रख पाती है। बहुत ही विशिष्ट तरीकों में हम उन्हें मन की कुछ एक शक्तियों के अधिकारी पाते हैं जिनके प्रियोग से वे दुनिया भरपर प्रभाव और लगबग एप्रतिम समर्थय से साशन करते हैं। वे अपने हाथों में विशाल जिम्मेदारियों के सुप्रों को थामे हैं। वे बोलते हैं और जीवन रुपांतरित हो जाते हैं। श्त्री और पुरुष उनके शब्दों में विश्वास करते हैं और अपने चरित्र को पुने ढालते हैं। और सूरज की तरह ये एसे स्थाई और प्रकाशित के इंदर बन जाते हैं। जिसके चारों और असंख्य जीव गूमते रहते हैं। उन्होंने अपने योवन की परिकल्पना को पा लिया है। वे अपने आदर्शों से एक हो गए हैं। तुमने जो कमाया है वे है तुम पाओगे ने ज्यादा ने उससे कम। तुम्हारे वर्तमान का वातावार्ण चाहे कैसा भी क्योंने हो। तुम्हारे विचारों, तुम्हारी परिकल्पना, तुम्हारे आदर्श, तुम्हारे आदर्श द्वारा तुम या तो गिरोगे, वैसे ही रहोगे या पिर उठोगे तुम अपने नियंत्रित इच्छाओं जितना छोटे बन जाओगे या तुम अपनी प्रबल अभिलाशाओं चैसे महान बन जाओगे। स्टेंटन क्रिग हम डेविस के सुंदर शब्दों में तुम बही खाते संबाल रहे हो और तुम अभी उन दरवाजों से बाहर निकलते हो जो इतने समय से तुम्हें लगता था कि तुम्हारे आधर्शों के लिए रुकावड थे और अपने आपको श्रोताओं के सामने पाते हो पेना भी भी तुम्हारे कान पर अटका है उंगलियों पर शाही की दब्बे हैं और तभी उसी क्षण में तुम्हारे अंतर में प्रेड़ना की वर्षा होने लगती हैं तुम बक्रियों को चरा रहे होते हो और शेहर में घूमते होए पहुंच जाते हो फटे मूं देहा और कुछ नहीं है अब तुम स्वें गुरू बन गए हो जो थोड़े समय पहले तक बक्रियां चराते हुए महानकारियों के गठने के सोपन देखा करता था बेपरवा अज्यानी और आलसी केवल चीजों के लिए प्रतेक्स प्रभाव को देखते हुए नैकी स्वें चीजो भाग्य, किस्मत और संयोग के बारे में बात करते हैं किसी को धनवान बनता देखकर कहते हैं कितना भाग्य शाली है किसी को सूप्रसिद विद्वान बनता देख वे आस्चरिया से कहते हैं उस पर कितनी कृपाद्रष्टी है और किसी सादू प्रवर्ती वाले व्यक्ती औ और उसका अन्य लोगों पर प्रभाव पड़ते देखकर वे टिपनी करते हैं, देखो किस्मत कैसे हर कदम पर उसका साथ दे रही है, वे उन परिक्षाओं, ऐसा वलताओं और संगर्श को नहीं देखते, जो इन स्त्री पुरूसों ने अनुभाव पाने के लिए सहर स्विका उन्हें इनके द्वारा किये गई त्याग का, साहसिक प्रेतन का और विश्वास जिसे उन्होंने अपनाया है, का जरासावी द्यान नहीं है, जिससे कि वे अलंध्य दिखने वाले लक्षे को प्राप्त कर सकें, और अपने हरद्य की परिकल्पना को पा सकें, उन्हें मन के अंधकार और दिल के तूटने का कोई ऐसास नहीं होता, उन्हें केवल प्रकाश और प्रसंता दिखती हैं, और वे उसे भाग्य कहते हैं, वे लंबी और कठिन यात्रा नहीं देखते, केवल सूखी परिणाम को देखते हैं, और वे उसे सद भाग्य कहते हैं, वे प्रक्रि प्रहतन किपना शशक्त है इसे फल से मापा जाता है, यह कोई संयोग नहीं है, कहे जाने वाले उपहार, शक्ति, भोतिक, बोधधिक और अध्यात्मिक अधिकार प्रहतन के है, वे पूर्ण किये वे विचार हैं, प्राप्त किये वे लक्षे हैं, साकार परिकल्पनाई हैं, वह है परिकल्पना जिसकी तुम अपने मन में परसंसा करते हो, वह है आदर्स जिसे तुम ने अपने हर्दे में विराजित कर रखा है, उससे तुम अपने को बनाओगे और यही तुम बन जाओगे. धन्यवाद, hindi-audiobook.com, आपका दिन शुब हो. मन की शान्ती ज्ञान का एक फुंदर मनी है, वह आत्म सय्यम के लंबे और धहर्य पूर्ण प्रियतन का नतीजा है, उसकी उपस्तिती परिपक्व अनुभव का और नियम वे विचारों के उच्छ ज्ञान वे कारियकलाब का चिन्ने है, हम उसी मात्रा में शान्त होते हैं, जितना हम विचार, विक्सित अस्तितों के रूप में सुएको समझते हैं, क्योंकि ए साज्यान, विचार के फल्सोरू, निश्चित ही दूसरों को समझने की ख्षमता रखता है, और जैसे हम सही समझ को विख्षित करते हैं और कारण वे प्रभाव के आधार पर आंतरिक भावनाओं वे वीचारों को अधिक स्पष्टता से समझते हैं हम चीकते चिलाते नहीं और चिंतित वे दुखी नहीं होते हैं हम संतुलित वचनबद और शांत रहते हैं वे लोग जो शांत हैं जिनोंने स्मय को नियंतरित करना सीखा है जानते हैं कि स्मय को दूसरों के माफिक कैसे बनाया जाए और ये दूसरे बदले में शांत लोगों की अध्यात्मिक सामर्थय का सम्मान करते हैं और यह सोशते हैं कि उससे सीख सकते हैं और उस पर भरोसा कर स जितने अधिक प्रशान्त हम बन जाते हैं उतनी अधिक हमारी सफलता हमारा प्रभाव वै अच्छाई के लिए हमारा सामर्थ होता है। और शान्त लोगों को सदा सम्मान मिलता है वै उनसे प्यार किया जाता है। वै प्यासी भूमी में च्छाउं देने वाले पेड या फिर तूफान में पना देने वाली चट्ठान की तरह होते हैं। वह चरित्र की विशिष्टता जिसे शान्तता कहते हैं संस्कृति का आखरी सबक है। वह जीवन का फूलना है। आत्मा का फलना है। वह ज्यान की तरह मुल्यवान है और उसकी सोने से भी ज़्यादा कामना करनी चाहिए। हाँ उतकरष्ट सोने से भी ज्यादा पैसे को पाने की चाह कितनी तुछ लगती है जब उसकी तुलना एक शान्त जीवन जो सत्य के सागर में लहरों के नीची आंदी तुफान की पहुंच से परे शाश्वत शान्ती में बसता है। हम एसे कितने ही लोगों को जानते हैं जो अपने जीवन को एप्रिय बना लेते हैं जो अपने विस्पोटक गुसे के कारण वह सब जो मधूर और सुन्दर है उसे तबाह कर देते हैं जो अपने चरित्र की सिष्टता का नाश कर देते हैं और मन मुटव पैदा कर देते हैं यह एक प्रशन है कि क्या बड़ी मात्रा में लोग अपने जीवन को तबाह नहीं करते हैं और क्या वे ना समझी और आत्मनियंतरन की कमी के कारण अपने जीवन की खुशियों को मार नहीं देते हैं हम अपने जीवन में एसे कितने कम लोगों से मिलते हैं जो शान्त होते हैं जिन में अदबुत सिष्टता होती है जो कि एक परिपक्व चरित्र की विशेस्ता है हाँ ए नियंतरित गुसे से मानोता आवेश में आती है ए नियंतरित दुख से उत्यजित हो जाती है व्यगरता और सहियम से प्रभावित होती है केवल वे ज्यानी जिनके विचार नियंतरित वे शुद्ध है आत्मा की तेज हवाओं और तूफानों वे हवा को काबू में ला सकते हैं तूफान में डावाडौल आत्मा चाहे तुम कहीं भी क्यों नहीं हो चाहे किसी भी प्रिस्तितियों में क्यों नहीं रहते हो यह जानती है कि जीवन के समुंदर में पवित्तरता के द्वीप मुश्कूरा रहे हैं और तुम्हारे आदर्शों का उजला किनारा तुम्हारे आने का इंतजार कर रहा है। विचारों की पतवार को अपने हाथों में कसकर पकड़ कर रखो। तुम्हारी आत्मा के जहाज में प्रबल स्वामी आराम करता है। वह केवल सोता है। उसे जगाओ। आत्मनियंत्रण सामर्थ्य हैं, सही विचार स्रेष्टता है, शांतता शक्ती है। अपने हर्दय से कहो, शांत रहो, स्थिर रहो। धन्यवाद हिंदी ओडियो बुक टोटकोम आपका दिन शुब हो।